Hello champions, welcome back to lets score 100। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है non ferrous minerals, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्यों, क्योंकि इस टॉपिक से टू मार्कर, थ्री मार्कर और फाइव मार्कर क्वेश्चंस तो आते ही हैं, साथ ही साथ हमारा मेजर bauxite deposits पे map बेस्ड क्वेश्चन भी आता है, राइट। आप लोग पेन और पेपर लेके बैठिए एंड मैं आज आप लोगों से हमेशा की तरह ऐसी ट्रिक्स शेयर करूंगा जिससे कि आप लोगों का जैसे होता है ना कि कौन-कौन से मेजर स्टेट्स हैं जहां पे कॉपर होता है और उन स्टेट्स में कौन-कौन सी जगहें हैं उनका नाम याद करने में बहुत दिक्कत होती है, राइट। या कौन-कौन से bauxite प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं उनका नाम याद करने में दिक्कत होती है। ट्रस्ट मी, अगर आप लोग ध्यान से सुनेंगे तो आप लोगों को चुटकी में मैं लर्न करा दूंगा। आइए इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं। तो टॉपिक का नाम है हमारा non ferrous minerals. दोस्तों पिछली टॉपिक में हम लोगों ने फेरस minerals पढ़ा था, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं non ferrous mineral. Non ferrous मतलब क्या होता है? नॉन फेरस का मतलब ही होता है जिसमें आयरन कंटेंट न हो, राइट। तो नॉन फेरस तो एक ही हो गया नॉन फेरस की प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है? जो non ferrous minerals होता है वो हाई कोरोजन रेजिस्टेंस होता है, यानी उसमें जो रस्टिंग की प्रॉब्लम है बहुत कम आती है in comparison to ferrous minerals, right. तो नॉन फेरस, बट सैडली हमारे यहाँ जो non ferrous minerals हैं हमारी कंट्री में, उसका जो रिजर्व है और उसका जो प्रोडक्शन है बहुत कम मिलता है। अगर हम फेरस minerals की तरफ देखें तो जो हम लोगों ने पिछली वीडियो में जो मेरे फेरस minerals पे बनाई है, हम लोगों ने देखा कि हमारे यहाँ आयरन ओर के फोर डिपॉजिट्स मिलते हैं और उसमें से एक तो दुनिया का, दुनिया के one of the largest iron ore mining है और वो कर्नाटका में पाया जाता है, लेकिन उसका नाम आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। और एक छोटी सी हिंट और दे दे रहा हूं, उसमें चार डिस्ट्रिक्ट्स के नाम आते हैं, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि वो कौन सी आयरन ओर बेल्ट है जो कर्नाटका स्टेट में पाई जाती है, right. Now coming back to this topic, और हाँ एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था कि ये जो मेजर आयरन ओर बेल्ट्स हैं उनको लर्न करने की मैंने बहुत ही अच्छी ट्रिक्स शेयर करी है, तो जो फेरस minerals पे वीडियो है उसको आप लोग जरूर देखें, आप लोगों को डेफिनेटली बहुत फायदा होगा, right. Now coming back to non ferrous, तो जैसे हम लोगों ने देखा कि non ferrous minerals के मामले में हमारे हाथ टाइट हैं, हमें non ferrous minerals other countries से इंपोर्ट करना पड़ता है, क्योंकि इसका रिजर्व, नॉन फेरस मिनरल का जो रिजर्व है और प्रोडक्शन, जाहिर सी बात है जब रिजर्व ही नहीं है, जब ओर्स ही नहीं है तो उसका हम प्रोडक्शन कहां से करेंगे, राइट। ओर्स होगा तो ओर में से हम इंप्यूरिटीज को हटाएंगे तो मिनरल निकलेगा और फिर मिनरल के प्रोसेसिंग करके हम मेटल बनाते हैं, राइट। लेकिन सैडली हमारे यहाँ रिजर्व ही नहीं तो प्रोडक्शन की बात ही नहीं उठती। तो India's reserves and production of non ferrous minerals is not very satisfactory, ये तो हमने समझ लिया। अब non ferrous minerals में कौन कौन से आते हैं?
Non ferrous minerals में डिटेल में इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कॉपर एंड bauxite को। बट इसके अलावा भी जैसे कि वन मार्कर में आ सकता है कि name any four non ferrous minerals, तो उसको लर्न करने की बहुत ही आसान सी ट्रिक है। जो पिछली वाली वीडियो है नॉन फेरस पे, उसको आप लोग देख सकते हैं। एंड शॉर्ट में मैं शेयर कर देता हूं, नॉन फेरस minerals में आता है कॉप, लेड टू बॉक्स। ज्यादा जाने के लिए आप लोग पिछली वाली वीडियो देखें, नॉन फेरस minerals पे जो है उसे आप लोग समझ जाएंगे। अब जैसा कि हम लोगों ने देखा कि these minerals which include copper and bauxite, इसके बारे में तो हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, राइट। इसके अलावा लेड, जिंक और गोल्ड भी आता है। अब देखिए, एक तरफ तो हम लोग नॉन फेरस मिनरल में कितने डेफिशिएंट हैं, दूसरी तरफ नॉन फेरस minerals का बहुत ज्यादा यूज है, ढेर सारी इंडस्ट्रीज इस पे डिपेंड करती हैं। For example metallurgical industry, chemical industry, engineering industry. आइए वन बाय वन समझते हैं कि ये क्या होती हैं, राइट। देखिए मेटलर्जिकल इंडस्ट्री क्या होती है। मेटलर्जिकल इंडस्ट्री का मतलब होता है extracting metal from extracting metal from ores. तो अगर हम मेटल्स एक्सट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, बेसिकली अगर हम मिनरल पहले क्या करेंगे, पहले हम ओर से इंप्यूरिटीज हटाएंगे, उसके बाद हमें मिनरल मिलेगा, उसके बाद हम क्या करेंगे, कुछ केमिकल प्रोसेसेस करेंगे, तब मेटल मिलेगा, राइट। तो मेटलर्जिकल इंडस्ट्री जो है, मेटलर्जिकल इंडस्ट्री क्या होती है, किसी भी कंट्री के लिए बैकबोन का काम करती है। वो टोटली डिपेंड करती है किस पे, मेटलर्जिकल इंडस्ट्री भी नॉन फेरस minerals पे डिपेंड करती है। दूसरा क्या है, इंजीनियरिंग इंडस्ट्री। इंजीनियरिंग इंडस्ट्री मतलब इंजीनियरिंग इंडस्ट्री क्या करती है, वो इंजन बनाती है, ऑटोमोबाइल के पार्ट्स बनाती है, हैवी मशीनरी बनाती है, टूल्स बनाती है, लेकिन वो भी डिपेंडेंट किस पे है, नॉन फेरस minerals पे, राइट। दूसरी तीसरी इंडस्ट्री क्या है, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री। आप लोग जानते हैं हमें जब गर्मियां लगती हैं तो हम एयर कंडीशनर्स ऑन कर लेते हैं, सर्दियों में जब हमें नहाना होता है हम वाटर हीटर ऑन कर लेते हैं, राइट। इसमें भी नॉन फेरस minerals का बहुत ज़्यादा यूज हो गया। मैं वॉशिंग मशीन का नाम तो भूल ही गया, वॉशिंग मशीन हुआ, हमारा रेफ्रिजरेटर हुआ, इन सब में भी नॉन फेरस मिनरल का बहुत ज़्यादा यूज होता है, राइट। इतने ढेर इतने ढेर सारे यूजेस होने के बावजूद भी हमारा कंट्री डेफिशिएंट है in terms of reserves and production of non ferrous minerals. ये तो इंट्रोडक्शन हो गया। आइए बिफोर we move forward एक चीज पढ़ना यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। ये जो मेजर कॉपर रीजन्स हैं उसमें से हम लोग देख लेते हैं। देखिए वेस्ट बंगाल नहीं है, यहाँ पे झारखंड है। झारखंड की गाड़ियों में जे एच आप लोग लिखवाते हैं, इसलिए मैं जे एच लिख दे रहा हूँ। और मध्य प्रदेश में हमारा कॉपर कहाँ मिलता है, बालाघाट में मिलता है। और राजस्थान में कॉपर हमारी बुक में केवल क्षेत्रीय है तो हम क्षेत्रीय पढ़ेंगे, बाकियों को मैं एलिमिनेट कर दे रहा हूं, बाकियों को आप लोग इग्नोर कर दीजिए। तो बेसिकली थ्री मेजर स्टेट्स हैं जहां पे कॉपर मिलता है। कौन कौन सा है हमारा, एक तो झारखंड हो गया, झारखंड में कौन सा हो गया, सिंहभूमि, मध्य प्रदेश में बालाघाट और राजस्थान में क्षेत्रीय। चलिए अब हम शुरू करते हैं। देखिए पहला पॉइंट क्या है, कॉपर में।
पहला पॉइंट क्या है? India is critically deficient deficient in the reserves and production of copper. ये ऑलरेडी ये पॉइंट हम पढ़ चुके हैं, क्योंकि जो non ferrous minerals है उसका रिजर्व और प्रोडक्शन दोनों में हम हमारे हाथ बहुत टाइट हैं, तो पहले हम लोग पढ़ चुके हैं। दूसरा, दूसरे पॉइंट में हम लोग पढ़ेंगे कि कॉपर की क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, राइट। देखते हैं, इस पे क्वेश्चन आ सकता है कि कॉपर की क्या क्या प्रॉपर्टी होती है। तो बीइंग अ कॉपर क्या होता है? मैलेबल होता है, डक्टाइल होता है और गुड कंडक्टर होता है। और इसीलिए इसका जो कॉपर का मेन यूज होता है वो इलेक्ट्रिकल केबल्स बनाने में होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स, हाँ देखिए इलेक्ट्रिकल केबल्स में, इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में और केमिकल इंडस्ट्री में होता है, राइट। अब देखिए कॉपर की प्रॉपर्टी क्या है। कॉपर की कॉपर की जो प्रॉपर्टीज है उसे याद करने का बहुत ही आसान तरीका है। यहां पे हम एमसीडी, एमसीडी की हेल्प लेंगे। अब आप लोग कहेंगे अरे सर कॉपर की प्रॉपर्टी लर्न करने के लिए MCD municipal corporation of Delhi की मदद लेंगे। ना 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 ना, वो नहीं कर रहा मैं। यहां पे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन दिल्ली नहीं है। एम का मतलब हो गया मैलेबल, सी का मतलब हो गया कंडक्टर, डी का मतलब हो गया डक्टाइल। मैलेबल मतलब क्या होता है? मैलेबल मतलब होता है हम उसे पीट पीट कर जितना चाहे उतना एक्सपेंड करें, ये टूटेगा नहीं कॉपर। डक्टाइल का मतलब क्या होता है? डक्टाइल का मतलब क्या होता है भाई? डक्टाइल का मतलब होता है कि हम कॉपर को वायर की फॉर्म दे सकते हैं लेकिन वो टूटेगा नहीं। We can turn copper into wire. इसीलिए आप लोग देखें घर में जो वायर होती है, अगर प्लास्टिक का कवर हटाएं, इलेक्ट्रिकल वायर आप देखें उसमें आपको अंदर कॉपर निकलेगा, राइट। तो क्या हो गया? एम हो गया, मेलेबल हो गया, सी हो गया conductor. Copper is very good conductor of electricity, आप लोग जानते हैं, है ना। तो इस तरीके से हमने क्या किया, कॉपर की प्रॉपर्टी हम लोगों ने लर्न कर ली with the help of MCD. अब कह रहे हैं कि कॉपर इलेक्ट्रिकल केबल्स हम लोग जानते हैं ऑलरेडी। इलेक्ट्रॉनिक्स, इस समय जिस भी डिवाइस पे आप देख रहे हो, चाहे लैपटॉप पे देख रहे हो, चाहे स्मार्टफोन पे देख रहे हो ये लेक्चर, या मैं इस स्मार्ट बोर्ड पे पढ़ा रहा हूं, इसमें भी कॉपर का यूज हुआ है, राइट। तो जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स होते हैं, तो आपका टैबलेट भी हो सकता है, तो टैबलेट में भी कॉपर का इस्तेमाल हुआ है, राइट। तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हो गए हमारे। केमिकल इंडस्ट्री, जो हमारे किसान भाई इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड यूज करते हैं, उसमें भी कॉपर का यूज होता है। अब देखिए जो non ferrous minerals हैं कितने यूजफुल हैं, हम कितने उस पर हैवीली डिपेंडेंट हैं। बट साइड पार्ट यह है कि हमारे पास उसके रिजर्व्स और प्रोडक्शन दोनों कम है और इन non ferrous minerals को हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, राइट। चलिए तीसरा अब हम देखने वाले हैं, ये हो गया हमारा कॉपर की प्रॉपर्टी हो गई, पहला इंट्रोडक्टरी लाइन हो गई कि हम इसमें बहुत ज्यादा, हमारे यहाँ रिजर्व्स और प्रोडक्शन दोनों बहुत ज्यादा कम है, है ना। तीसरे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि कौन कौन से मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं कॉपर के। तो कॉपर के तीन मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं, आप लोगों ने देखा, राजस्थान है पहला, दूसरा हमारा मध्य प्रदेश है, तीसरा हमारा झारखंड है। राजस्थान में किस जगह पाया जाता है, अभी इसकी एक अच्छी सी ट्रिक बताऊंगा, आप लोगों के बहुत अच्छे से लर्न हो जाएगा। चलिए अच्छे इसी बात पे ट्रिक शेयर ही कर लेते हैं, आप लोगों को भी इंटरेस्टिंग लगेगा। अगर आप ये लर्न करना चाहते हैं कि major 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 copper producing states कौन कौन से हैं, तो आप इसको ऐसे लर्न कर सकते हैं। एक सेकेंड बता रहा हूं, इसको ऐसे लर्न कर सकते हैं, आप लोग ध्यान से देखिए। मैड राजा, मैड राजा, इसको स्मॉल में लिखेंगे, mad Raja went to Jharkhand, mad Raja went to Jharkhand. लो आपको लर्न हो गया, major copper producing states learn हो गया। यहां पे मैड मतलब हो गया मध्य प्रदेश, राजा मतलब हो गया राजस्थान, वेंट टू देखो स्मॉल में लिखा है, इसे आप हटा दीजिए, एलिमिनेट कर दीजिए। जो हमारे स्टेट्स होते हैं, जो जो स्टूडेंट्स हमारे मेरी वीडियोस पहले से ही देख रहे हैं वो जानते हैं इस ट्रिक को कि हम लोग स्टेट्स के नाम के लिए जो भी स्टेट्स के नेम्स होते हैं उसको हम कैपिटल में लिखते हैं, जो हेल्पिंग वर्ड्स होते हैं लाइक वेंट टू, इसको हम स्मॉल में लिखते हैं, और जैसे ही ट्रिक लिखा उसको कैंसिल कर देते हैं। जैसे हमने क्या लिखा, मैड राजा वेंट टू झारखंड, तो हमने वेंट टू को कैंसिल कर दिया। अब क्या बचा, मैड, मैड मतलब मध्य प्रदेश हो गया, राजा मीन्स राजस्थान हो गया, झारखंड, ये हो गए हमारे तीन states. Mad Raja went to Jharkhand, हमारे तीनों स्टेट्स हो गए जो कॉपर प्रोड्यूसिंग है। अब मध्य प्रदेश में इतना तो याद करना पड़ेगा ना, मध्य प्रदेश में हमारा कौन सा हो गया, बालाघाट हो गया। राजस्थान में, राजस्थान की ट्रिक है, राजस्थान में क्या है, क्षेत्री। राजस्थान में हमारा क्या है, क्षेत्री। ये देखिए राजस्थान में हमारी क्षेत्रीय माइंस हैं। अब राजस्थान में क्या है, महा, महा राजस्थान बहादुरों का लैंड है। जैसे वहां पे महाराणा प्रताप हुए थे, महाराणा प्रताप और उनके चेतक, चेतक की स्टोरी तो हिस्ट्री में फेमस है, राइट। ये लोग समझने के लिए केवल इस आंसर को याद करने के लिए मान लेते हैं कि महाराणा प्रताप क्षत्रिय थे, तो राजस्थान में क्षत्रिय यानी राजस्थान में कहां मिलेगा हमारा कॉपर, क्षेत्रीय में मिलेगा, राइट। उसके बाद क्या बटा बचा हमारा, झारखंड बचा। दोस्तों आप लोगों को याद हो गया जब हम लोग iron ore, major iron ore belt हम लोग पढ़ रहे थे, तो पहला बेल्ट यही था ना हमारा, ओडिशा झारखंड बेल्ट। और झारखंड में आप लोगों को याद होगा, झारखंड के सिंहभूमि डिस्ट्रिक्ट में, सिंहभूमि डिस्ट्रिक्ट में कौन सी दो major iron ore, basically iron ore mines थी, गुआ एंड नोआमुंडी। और इसको लर्न करने की एक बहुत ही अच्छी ट्रिक मैंने शेयर करी है, आप लोगों वाली फेरस minerals वाली वीडियो जरूर देखिएगा, आपको मजा आएगा, राइट। तो ये तो हमारा हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया और राजस्थान हो। राजस्थान में क्षेत्रीय हो गया, मध्य प्रदेश में हमारा बालाघाट हो गया और झारखंड में हमारा क्या हो गया, सिंहभूमि। लर्न हो गया आपको, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। Now next video, next video talks about, हमने जैसे कि शुरू में मैंने आप लोगों को बोला था कि इसमें हम non ferrous minerals में मेजरली हम लोग कॉपर एंड bauxite पे फोकस करेंगे। तो कॉपर तो हम लोगों ने कर लिया। कॉपर में हम लोगों ने क्या देखे, कॉपर मेनली दो चीज देखी। क्या देखी हम लोगों ने, कॉपर की प्रॉपर्टी क्या होती है, हमने एमसीडी की हेल्प से याद कर ली कॉपर की प्रॉपर्टी, राइट। उसके बाद हम लोग देखे कॉपर किन किन स्टेट्स में मिलता है, वो हम लोगों ने देख लिया। Mad Raja went to Jharkhand, mad Raja went to Jharkhand, इससे लर्न हो गया। अब हम bauxite की लर्न करते हैं, आइए देखते हैं bauxite क्या होता है। bauxite दोस्तों एक क्ले लाइक मटेरियल होता है, क्ले लाइक चिपचिपा मटेरियल होता है। अभी जैसे ये देखिए ड्राई फॉर्म में अगर इसमें पानी आप मिला दो ना, क्ले लाइक कोई भी फॉर्म दे दो, राइट, क्ले लाइक मटेरियल, तो ये आप इसको जरूर याद रखिए। bauxite क्या होता है, bauxite is a clay like material, right. आइए पढ़ के देखते हैं। पहला पॉइंट हमारा क्या है, though several ores contain aluminium, it is basically ये बोलना चाह रहा है कि जो मेन सोर्स है एल्यूमिनियम का, एक्चुअली एल्यूमिनियम किससे बनता है, एल्यूमिना से बनता है, राइट। एल्यूमिनियम एक्चुअली bauxite से क्या मिलेगा, एल्यूमिना बनेगा। bauxite से हमें एल्यूमिना मिलेगा, फिर एल्यूमिना से कुछ केमिकल प्रोसेसेस करके एल्यूमिनियम बनता है। आइए देखते हैं। Though several ores contain aluminium, it is from bauxite, a clay like substance that alumina. याद रखिए bauxite से पहले एल्यूमिना में बनेगा, मिलेगा, एल्यूमिना से फिर एल्यूमिनियम बनता है। एक केमिकल प्रोसेस होता है एलू एल्यूमिना से एल्यूमिनियम बनाने का, जो I think electro electro something होता है, मैं भूल गया, राइट, इलेक्ट्रो समथिंग। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि आप लोग साइंस भी पढ़ते हैं कि किस प्रोसेस से हम एल्यूमिना से एल्यूमिनियम बनाते हैं। ये आप लोगों का होमवर्क हो गया, ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं भूल गया हूं, राइट। सो एल्यूमिना से पहले देखिए, पहले bauxite हो गया, पहले bauxite हो गया, bauxite से फिर एल्यूमिना होगा, एल्यूमिनिया से फिर एल्यूमिनियम होगा, राइट। हम्म, चलिए अब फॉर्मेशन ऑफ bauxite, bauxite बनता कैसे है दोस्तों? आप लोग जानते हैं कि हम लोगों ने जो एक वीडियो, हम लोगों ने एक टॉपिक पढ़ा था mode of occurrence of minerals, उसमें हम लोगों ने देखा था कि जो minerals होते हैं वो फाइव फॉर्म्स में अकर करते हैं। उन फाइव फॉर्म में से एक ये भी था decaying of surface of rocks. जब रॉक्स की सरफेस डिके हो जाती है, राइट, तो वो मटेरियल एक्सपोज्ड हो जाता है bauxite. फिर bauxite को हम हम लोग इस्तेमाल में ला लेते हैं, राइट। तो वही पढ़ने जा रहे हैं हम लोग। देखिए तो bauxite बनती कैसे है, फॉर्मेशन ऑफ bauxite होता कैसे है। Bauxite deposits are formed by the decomposition of wide variety of rocks, but उसमें एल्यूमिनियम सिलिकेट होनी चाहिए।
वो सारी रॉक्स जिसमें एल्यूमिनियम सिलिकेट बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, जब ऊपर की सरफेस डिकम्पोज हो जाती है तो वहां से हम bauxite हम ले सकते हैं, राइट। और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि जो five modes of occurrence of mineral होते हैं उसमें से एक होता है decomposition of surface minerals, surface rocks का जब डिकम्पोजिशन ऑफ सरफेस रॉक्स तब हमें bauxite मिलता है। बाकी के फोर मोड्स कौन कौन से हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और इसे आप लोग याद नहीं तो याद कर लीजिए, क्योंकि इसमें फाइव मार्कर्स और ढेर सारे वन मार्कर टू मार्कर भी बनते हैं। वेंस हो गया, लोड्स हो गया, बेड्स हो गए, लेयर्स हो गए, सी बेड हो गया, ओशन वाटर हो गया, अलूवियल डिपॉजिट्स हो गया। एक तरीके से मैंने आप लोगों को हिंट दिया है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर बताएं कि कौन कौन से फोर अदर मोड्स में मिनरल अकर करता है। Now moving on to the next, basically हम लोगों ने इसमें क्या पढ़ा, फॉर्मेशन ऑफ bauxite हो गया। अब हम प्रॉपर्टीज ऑफ bauxite पढ़ने जा रहे हैं। बॉक्स, bauxite की कौन कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं। देखिए bauxite की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। Aluminium is an important metal because aluminium, basically इसमें यह होना चाहिए कि features and properties of aluminium होनी चाहिए, राइट। एल्यूमिनियम की क्या फीचर्स और प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है। So aluminium is an important metal because it combines the strength, strength of iron. ये आयरन जैसा मजबूत होता है और ये लाइट होता है और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है और ग्रेट मैलेबिलिटी होती है। तो दोस्तों ये जो, जो भी इसके प्रॉपर्टीज हैं एल्यूमिनियम की, जो, जो, जो भी प्रॉपर्टीज हैं, इसको भी लर्न करने की एक आसान सी ट्रिक है। आइए वो ट्रिक आप लोगों से शेयर करता हूं। इसको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, इसको लर्न करने की हमारी ट्रिक है, वेट अ मिनट, इसको लर्न करने की हमारी ट्रिक है स्लाइकोमा। देखिए आप लोग ध्यान से देखिए, इसको लर्न करने की है स्लाइकोमा। Slycoma is equal to properties of aluminium. Aluminium क्या होता है? स्ट्रांग होता है, as strong as iron, lightness होती है इसमें, कंडक्टर होता है, सीओ से कंडक्टर निकला, मा एम ए से malleability. So basically with the help of slycoma, आप लोग याद रखिए स्लाइकोमा की हेल्प से आपको सारी प्रॉपर्टी याद हो जाएगी एल्यूमिनियम की। Slycoma, S stand for strength, aluminium में स्ट्रेंथ आयरन जैसी स्ट्रेंथ होती है, एल्यूमिनियम में लाइटनेस होती है, एल्यूमिनियम में क्या है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, और एल्यूमिनियम क्या होता है, मैलेबल होता है। लर्न हो गया होगा आपको। चलिए अब मेजर एरियाज कौन कौन से हैं, मेजर एरियाज कौन कौन से हैं bauxite को प्रोड्यूस करने वाले।
देखिए bauxite को प्रोड्यूस करने वाले जो मेजर एरियाज हैं देखते हैं। India's bauxite deposits are mainly found in the Amarkantak plateau. Amarkantak plateau कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। मैकाल हिल्स कहाँ है? ये मैकाल हिल्स दोनों स्टेट्स में है, मध्य प्रदेश में भी है और छत्तीसगढ़ में भी है। क्योंकि हिल्स है तो इसका एक्सपेंशन हुआ है। The plateau region of Bilaspur and Katni, Bilaspur again Chhattisgarh में है, कटनी अपना कटनी अपना मध्य प्रदेश में है, राइट। अब देखिए तो बेसिकली हमारा क्या हो गया, देखिए मेजर तीन मेजर स्टेट्स हैं। उड़ीसा हो गया, Orissa major bauxite producing state है, अब भी है, इसमें जैसे लिखा हुआ है Odisha was the largest bauxite producing state in India in 2016 and 17, वो अब भी है। उड़ीसा लगभग half total production, total bauxite production India में जो टोटल bauxite का प्रोडक्शन है उसका हाफ या मोर देन हाफ तो उड़ीसा अकेले ही करता है, राइट। और उड़ीसा में अभी ट्रिक शेयर करते हैं आप लोगों से, उड़ीसा में कौन सी जगह है? उड़ीसा में एक डिस्ट्रिक्ट है कोरापुट, उड़ीसा के एक डिस्ट्रिक्ट है कोरापुट। अभी हम लोग इसके इसको आ, map में कैसे आ, प्लांट करना है वो भी हम लोग देखें। उड़ीसा का एक डिस्ट्रिक्ट है कोरापुट, कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है पंचपटमाली, पंचपटमाली। तो हम लोगों ने कौन कौन सी जगहें देखी? हम लोगों ने देखा मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। लेकिन इसमें नंबर वन पे कौन है? ओडिशा। ओडिशा नंबर वन पे है bauxite के प्रोडक्शन के मामले में। तो तीन स्टेट्स हमारे कौन कौन से हो गए? ओडिशा हो गया, मध्य प्रदेश हो गया और छत्तीसगढ़ हो गया, राइट। अब वो ट्रिक हम लोग देखते हैं कैसे हम इसे लर्न कर सकते हैं। अब देखिए वो ट्रिक, पहले हम लोग ट्रिक लर्न कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग map पे प्लॉट करेंगे, बहुत ही आसानी से हो जाएगा। देखिए तो ये कौन कौन से कौन कौन सी जगहों पे, किन किन एरिया में बेसिकली bauxite पाया जाता है। देखिए यहाँ पे देखते हैं इसे, स्टेट्स तो आप लोगों को याद हो गए कौन कौन से स्टेट्स है, एक बार फिर से रिपीट करते हैं। bauxite किन किन स्टेट्स में होता है? सबसे नंबर वन पे है उड़ीसा, उसके बाद मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ है, राइट। लेकिन इन स्टेट्स में किस जगह पे पाया जाता है वो नाम याद करना थोड़ा अटपटा सा है। जैसे ये देखिए कौन सी प्लेटू है, कौन सा हिल है, बट इसकी बहुत ही आसान सी ट्रिक है, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए ये ट्रिक है, ध्यान से देखिए आप लोग, यहां मैं लिख देता हूं अमर, अमर बोला, अमर बोला, अमर बोला मैं कल, अमर बोला मैं कल बिलासपुर कटनी, बिलासपुर कटनी जाऊंगा, जाऊंगा। देखिए हमेशा की तरह जैसे मैंने बोला है कि जो नेम ऑफ स्टेट्स होंगे उसे हम कैपिटल में लिखेंगे, जो हेल्पिंग वर्ड्स होंगे उसको स्मॉल में लिखेंगे, उसको जैसे ट्रिक लिखेंगे उसको हम कैंसिल कर देंगे। तो हेल्पिंग वर्ड्स हमारे कौन कौन से हैं, बोला, बोला को हमने कट कर दिया, जाऊंगा को हमने कट कर दिया। देखो अमर, अमर बोला मैं कल बिलासपुर कटनी जाऊंगा। तो अब देखिए बोला, ये मिट नहीं रहा है बच्चों, छोड़िए उसको, हम ऐसे ऐसे कैंसिल कर देते हैं, इसको यहाँ कैंसिल कर देते हैं। देखिए अमर, अमर से क्या हो गया, अमर से हो गया अमरकंटक प्लेट्यू, राइट। ये हो गया। मैकल से क्या हो गया, मैकाल हिल्स, मैकाल हिल्स, अमरकंटक प्लेट्यू और बिलासपुर कटनी प्लेट्यू रीजन। तो इस तरीके से अमर बोला मैं कल बिलासपुर कटनी जाऊंगा, इसकी मदद से आपको याद हो गया कि bauxite जो मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में मिलता है वो आपको लर्न हो गया, राइट। अभी प्लॉट करना भी सीखेंगे, पहले उड़ीसा का लर्न कर लेते हैं। उड़ीसा में जो हम लोगों ने कोरापुट पढ़ा, राइट, तो आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, है ना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो पॉज करके भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, है ना। अब हम हम लोग दूसरा वाला देख लेते हैं कि उड़ीसा, उड़ीसा में हम लोगों ने क्या देखा, उड़ीसा में हम लोग को देखा पंचपट माली और डिस्ट्रिक्ट कौन सा था, कोरापुट। एक मिनट के लिए इसे क्लीन करते हैं। देखिए क्या था उड़ीसा में कोरापुट। देखिए दोस्तों आप लोग देखिए उड़ीसा में क्या है, कोरापुट, राइट। दोस्तों आप लोग जानते हैं एक सोशल वेबसाइट है कोरा, इस पे क्वेश्चन आंसर, कभी कोई गूगल पे क्वेश्चन पूछो तो कोरा का भी आंसर लिखा है। तो कोरा की स्पेलिंग क्या होती है, Q U O R A, right. Quora आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो यहां का जो क्यू यू है उसको हटा दो और के लगा दो, को, कोरा हो गया, और उसके बाद पुट लगा दो, कोरापुट। कोरापुट क्या है, ओडिशा का एक डिस्ट्रिक्ट है जहां पे bauxite माइनिंग की जाती है। अब आया पंचपटमाली, इसको भी याद करने की बहुत ही आसान ट्रिक है। पंचपटमाली कैसे याद करेंगे, याद है दोस्तों आप लोगों को जो फेडरलिज्म वाला हमारा चैप्टर था, उसमें फेडरलिज्म वाले फेडरलिज्म वाले चैप्टर में डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, याद आ रहा है, उसमें पंच और सरपंच होते थे। पंच, ध्यान दीजिए पंच, तो आज हम उनकी हेल्प लेंगे। पंच, पंच पट, पंच पट माली, ध्यान दीजिए आप लोग, बहुत आसानी से याद हो जाएगा। पंच, वहां से हम ग्राम सभा ग्राम पंचायत से हमने क्या उठा लिया, पंच उठा लिया।
ये पट नहीं, इसे पैट मान लिया। पैट मतलब क्या होता है? पीठ थपथपाना। जब हम कोई अच्छा काम करते हैं तो हमारे घर वाले शाबाशी देते हैं ना पैट करके। तो पंच ने पैट किया किसको? माली को, क्योंकि माली ने यानी गार्डनर को, यानी माली ने बहुत अच्छा काम किया था, फूल पौधों को पानी दिया था, बढ़िया हरियाली हो गई थी, इसलिए पंच ने पैट किया माली की पीठ। पंच पट माली, कोरापुट आप लोगों को ऑलरेडी लर्न हो चुका है। अब आइए प्लॉट करना सीख लेते हैं, क्योंकि कॉपर में तो प्लॉटिंग नहीं आएगी, मैप बेस्ड क्वेश्चन कॉपर में नहीं आएगा, लेकिन bauxite में मैप बेस्ड क्वेश्चन आएगा, राइट। तो उसको हम लोग देख लेते हैं। चलिए इसको पहले क्लीन करते हैं, आइए और देखते हैं मैप बेस्ड क्वेश्चन क्या आ सकता है। अब देखिए जो मैप बेस्ड क्वेश्चन आएगा वो देखिए हम लोग को पहले ही देख चुके हैं। अब जो क्या आ सकता है, अमरकंटक प्लेटू, वेट, इसमें हमारा क्या क्वेश्चन आ सकता है? इसमें हमारा देखिए ये अमरकंटक प्लेटू आ सकता है, मैकाल हिल्स आ सकता है और बिलासपुर और कटनी आ सकता है। ट्रस्ट में बहुत ही आसान है, आप लोग ध्यान से देखिए, आपको दो मिनट में करा दूंगा। आप लोग ध्यान से देखिए। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले हम कटनी देखते हैं। ये देखिए कटनी, इसको मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूं ताकि आप लोग अच्छे से देख पाएं। कटनी, ये देखिए मद, ओहो क्लियर तो छोटा कर देता हूं, क्लियर नहीं दिख रहा। I hope it's, या इट्स क्लियर नाउ. उसको जूम नहीं हो रहा है। देखिए ये कटनी है, ये देखिए मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश का ये वाला हिस्सा, हाँ मध्य प्रदेश का ये वाला हिस्सा देखिए जो अंदर की तरफ जा रहा है, है ना, मध्य प्रदेश का हिस्सा। यहाँ से जहाँ, यहाँ से आप लोग वो जो 15 सेंटीमीटर वाली स्केल होती है ना, 15 सेंटीमीटर वाली स्केल रख करके केवल एक सेंटीमीटर बिल्कुल स्ट्रेट स्केल को रख कर एक सेंटीमीटर की दूरी ले लीजिए लेफ्ट हैंड पे और उसको बड़ा सा सर्कल बना दीजिए, हो गया आपका कटनी। फिर से मैं इरेज करके बता रहा हूं, देखिए मध्य प्रदेश का एक बार देखते हैं, हो सकता है जूम हो जाए, बस जूम करने की कोशिश करता हूं, देखते हैं देखते हैं। जूम करने से आप लोगों को अच्छे से दिख जाएगा, फिर वही प्रॉब्लम आ रही है। चलो जूम नहीं करते हैं, वैसे समझा दें, आप लोग ध्यान से देख लीजिए, दिख जाएगा वैसे ही। चलिए, तो मध्य प्रदेश का जो ये वाला हिस्सा है जो अंदर की तरफ गया है, मध्य प्रदेश के अंदर की तरफ, यहां स्केल रख करके, इसके नीचे स्केल रख करके एक सेंटीमीटर आप लोग लेफ्ट, एक से मतलब एट मिलीमीटर आप लेफ्ट आइए, वहीं पे बड़ा सा सर्कल बना दीजिए, इतना बड़ा, ये हो गया आपका कटनी, राइट। उसके बाद अमरकंटक को लोकेट करना बहुत आसान है। अमरकंटक ये देखिए, जब आप लोग ये देखिए एरिया जहां से फिर इसमें मध्य प्रदेश की साइड में अंदर घुस रहा है, अंदर घुस रहा है, वहीं जहां से अंदर घुसना शुरू हुआ है बस उसी से गोला बना दीजिए, ये हो गया आपका Amarkantak, right. Maikal hills, Maikal hills को प्लॉट करना बहुत ही आसान है, जहां पे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ मिल रहे हैं, दोनों के बॉर्डर मिल रहे हैं। देखिए मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर जहां पे मिल रहे हैं, राइट, वहां से दो, दो मिलीमीटर नीचे या वहीं पे बड़ा सा सर्कल बना दो, लो ये हो गया आपका मैकाल हिल्स। तो इस तरीके से हमने कटनी, अमरकंटक और कटनी जो कि मध्य प्रदेश में है, अमरकंटक जो कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे है, और मैकाल हिल्स भी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बॉर्डर पे है। तो ये हमने कर लिया। अब बचा हमारा कोरापुट जो कि उड़ीसा में है। इसको प्लॉट करना बहुत ही आसान है। देखिए ये जो हमारा, ये हमारा आंध्र प्रदेश है, राइट, आंध्र प्रदेश है, और ये हमारा क्या है, उड़ीसा है। तो आंध्र प्रदेश में देखो एक ना डब्ल्यू दिखेगा आपको, अगर इंडिया का मैप आप लोग ध्यान से देखेंगे यहाँ पे डब्ल्यू दिखेगा, उसी डब्ल्यू के ऊपर आप सर्कल बना दो। ये जो डब्ल्यू दिख रहा है ना, इस डब्ल्यू के ऊपर, यानी आंध्र प्रदेश की साइड में नहीं, उड़ीसा के साइड में, ये डब्ल्यू पे ही सर्कल बना दो, डब्ल्यू के ऊपर ही सर्कल बना दो, ये हो गया आपका कोरापुट, राइट, ये हो गया आपका कोरापुट। अब हमारा कौन सा बचा, अब हमारा बचा है बिलासपुर। बिलासपुर को बहुत ही आसान है। ये जो अपना अमरकंटक और मैकाल हिल्स है ना, अमरकंटक और मैकाल हिल्स, इन दोनों के, इन दोनों के बीचों बीच, इन दोनों के बीचों बीच, इन मतलब अमरकंटक और मैकाल हिल्स के बीचों बीच, प्लस ये जो छत्तीसगढ़ है अपना छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बीचों बीच एक बड़ा सा सर्कल बनाइए, लाइन खींच के लिख दिए बिलासपुर। आई होप आप लोगों को क्लैरिटी आ रही होगी। अगर क्लैरिटी नहीं आ रही तो आइए एक ब्लैंक मैप से हम लोग इसकी प्रैक्टिस करते हैं, तब आप लोगों को शायद अच्छे से समझ में आए। आइए एक ब्लैंक मैप, इसलिए मैंने पहले ही अरेंजमेंट कर रखी है, यहाँ पे आप लोगों को समझने में ज़्यादा आसानी होगी। देखिए मैं प्लॉट करूंगा, जो ट्रिक इस्तेमाल करूंगा आप लोग भी करिए, काफ़ी हेल्पफुल होगी। चलिए सबसे पहले कोरापुट से शुरू करते हैं। देखिए यह है हमारा आंध्र प्रदेश, राइट, और यह है हमारा उड़ीसा, राइट। तो उड़ीसा का ध्यान से आप लोग देखिए, यहाँ पे शायद, यहाँ पे शायद मैं जूम कर पाऊँ, यहाँ पे मैं शायद, यहाँ पे जूम हो जाएगा शायद, हाँ यहाँ पे जूम हो रहा है, राइट, यहाँ पे मैं आप लोगों को अच्छे से करा पाऊंगा। यस यस यस, गुड, हो जाएगा। चलिए देखते हैं। देखिए ये हमारा उड़ीसा है, ये हमारा आंध्र प्रदेश है। तो उड़ीसा में देखिए जहां पे आपको डब्ल्यू दिख रहा है, ये देखिए ये डब्ल्यू, ये डब्ल्यू दिख रहा है ना, तो आंध्र प्रदेश साइड नहीं, उड़ीसा साइड में जाओ और यहाँ पे ये हो गया आपका कोरापुट, ऐसे करके कोरापुट लिख दो, ये आपका हो गया कोरापुट। चलिए अब हम सब कटनी समझते हैं। ये देखिए हमारा मध्य प्रदेश है, राइट, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का ये हिस्सा जहां से फिर से उठना शुरू हो रहा है, राइट, जहां से फिर से उठना शुरू हो रहा है, यहीं पे से एट मिलीमीटर आप इधर जाओ और यहीं पे बड़ा सा सर्कल बनाओ और एरो बना के लिख दो के, ये हो गया आपका कटनी। दूसरा आपका अमरकंटक कहाँ आएगा, बहुत ध्यान से सुनिए, जहां से ये नीचे गया है मध्य प्रदेश का बॉर्डर देखो पहले बल्ज हुआ, अब फिर देखो अंदर की तरफ जा रहा है, जहां अंदर जा रहा है ये ये यहीं पे आप सर्कल बना दो, ये हो गया आपका एरो बनाओ, लिख दो अमरकंटक। उसके बाद जो हमारे मैकाल हिल्स है, दिख रहा है, ये देखिए ये हमारा मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का बॉर्डर मिला, उससे दो मिलीमीटर नीचे, या दो मिलीमीटर इतना ध्यान देने की जरूरत नहीं है, आप यहीं पे सर्कल बना दो, लो ये हो गया आपका, ऐसे लाइन बनाओ, एरो बनाओ, लिख दो, ये हो गया आपका मैकाल हिल्स। और उसके बाद हमारा एक छोटा सा काम बाकी रह गया था।
दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं जो हमने मैप की प्लॉटिंग करी क्या आप लोगों को लिए ये थोड़ा भी हेल्पफुल था, हेल्पफुल था या नहीं था, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर आप लोग बताएं। और ये लोग देखिए production of bauxite showing state wise share in 2018 का आ, मतलब फैक्ट है, फैक्ट्स एंड फिगर है। तो आप लोग जानते हैं bauxite में ओडिशा नंबर वन पे है, उसके बाद हमारा झारखंड भी है और छत्तीसगढ़ भी है, लेकिन ओडिशा नंबर वन पे है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने वैल्यूएबल सजेशंस आप लोग जरूर दें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.